Hello friend, welcome to my channel lets learn zoology. दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है अपने चैनल lets learn zoology पे, जहां पर हम आपको सॉल्व कराते हैं प्रीवियस ईयर के बायोलॉजी के आए हुए question paper के क्वेश्चन। और आइए उसी श्रृंखला को स्टार्ट करते हुए ले चलते हैं आपको क्वेश्चन नंबर 41 पे। इससे पहले हम आपको सॉल्व करवा चुके हैं 40 क्वेश्चन, और आइए आज हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 41। और क्वेश्चन नंबर 41 आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, देख रखा है यहाँ पे दे रखा है पिरामिड ऑफ एनर्जी इज। तो पूछा गया है जो एनर्जी का पिरामिड कैसा बनता है, तो ये ऑलवेज अपराइट बनता है, यानी कि ये कैसा होता है, हमेशा सीधा होता है ये। तो इसको आइए थोड़ा हम समझ भी लेते हैं कैसे होता है ये। अगर हम कहें कि ये आपका एक पिरामिड बना हुआ है, तो होता क्या, इसमें बहुत सारे लेवल होते हैं। तो यहाँ पे इसका ऐसा लेवल हो जाएगा, ठीक। तो फर्स्ट लेवल में क्या आता है, प्लांट्स आते हैं, यहाँ पे ग्रासेस कह सकते हो। तो सेकंड फर्स्ट लेवल में ये आ जाएंगे। इसके बाद इसके बाद जो सेकंड इसका लेवल होगा, कंज्यूमर जो होंगे वो क्या होगा, इसमें आएंगे जो ग्रासेस या पौधों को खाने वाले एनिमल होंगे वो आएंगे सेकंड में, ठीक है। और इसके बाद थर्ड में क्या आएगा, थर्ड में क्या हो जाएंगे, ये इसको जो खाने वाले होंगे ये होंगे, यानी कि जो ये ग्रास खाने वाले एनिमल है, इनको खाने वाले जो एनिमल दूसरे होंगे कार्निवोरस, उनको वो आ जाएंगे। और ये जो कार्निवोरस होंगे इनको सबसे टॉप मोस्ट जो खाने वाले होंगे वो आ जाएंगे। तो इसमें होता क्या है, इसमें जो एनर्जी का ट्रांसमिशन होता है वो क्या होता है, 10% रूल के अकॉर्डिंग होता है। तो इसको 10% रूल के अकॉर्डिंग का मतलब क्या हुआ यहाँ पे, तो यहाँ पे होता कि मान लेते हैं ये प्रोड्यूसर हैं, प्रोड्यूसर क्या करेंगे, प्रोड्यूसर को जो कंज्यूम करेंगे सेकेंडरी कंज्यूमर, ये प्रोड्यूसर होंगे, सॉरी प्राइमरी कंज्यूमर जो होंगे प्रोड्यूसर को जो कंज्यूम करेंगे, तो इन जो प्रोड्यूसर से एनर्जी इनको मिलेगी वो कितने मिलेगी, इनकी टोटल एनर्जी का कितना मिलेगा, 10% मिलेगा। और 10% के बाद जब ये वाले इनको खाएंगे नेक्स्ट लेवल वाले, ठीक है, तो इस जो ये खाएंगे ये तो अपने आप में 100% होगी, लेकिन जो हो क्या होगी वो 10% ही इनको मिलेगी, 10%। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो यहाँ से ये एनर्जी ट्रांसमिट होती है ये नेक्स्ट लेवल में कितने परसेंट ही ट्रांसमिट हो पाती है, 10%। वो 10% अपने आप में इस लेवल के लिए क्या होती है, 100% होती है। जो उसके बाद जो यहाँ से ट्रांसमिट होती है वो भी 10% होगी, लेकिन ये टेन पर, 10% जो एनर्जी होगी इस लेवल के लिए क्या होगी, 100% होगी। यानी कि जितनी भी एनर्जी ट्रांसमिट होती है जिस लेवल में, उस लेवल के लिए वो 100% होती है, लेकिन उस लेवल से नेक्स्ट लेवल में जो ट्रांसमिट होती है वो केवल 10% होती है। तो जो इस तरीके से एक ये पिरामिड आपका बन जाता है, तो इसे क्या कहते हैं, ऑलवेज अपराइट, यानी कि हमेशा क्या कैसा बनता है, सीधा बनता है। तो ये क्वेश्चन हो गया क्या, ऊर्जा से, ऊर्जा के पिरामिड से हो गया ये एनर्जी फ्लो इसमें होता है, तो ये हो जाएगा इसका सही आंसर।
आंसर इसका क्या हो जाएगा? इसका सही, इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए। तो ये कैसा बनेगा? हमेशा और हमेशा कैसा बनेगा? ये हमेशा और हमेशा बनेगा क्या? अपराइट, यानी कि सीधा बनेगा। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दे रखा है, क्या दे रखा है देखेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे दे रखा है ये question number forty three. Question number forty three की बात करेंगे तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री दे रखा है, which is called as three F hormone. आइए देखते हैं इसका जो आंसर दे रखा है, क्या दे रखा है? एड्रेनालिन दे रखा है, एड्रेनालिन दे रखा है, प्रोलैक्टिन दे रखा है, दे रखा है और दे रखा है फॉलिकुलर हार्मोन दे रखा है और प्यूटेटरी हार्मोन दे रखा है। तो इसको जो कौन सा हार्मोन होता है, ये एड्रेनालिन हार्मोन होता है, एड्रेनालिन हार्मोन एड्रेनालिन है। तो इसमें थ्री एफ का मतलब क्या हो जाएगा? एफ एफ एफ, यानी कि थ्री एफ ऐसे। थ्री एफ का मतलब, फर्स्ट एफ का मतलब क्या हो जाएगा? फ्लाइट, दूसरे एफ का मतलब होगा फ्राइट एंड तीसरे एफ का होता क्या? फाइट, यानी कि उलो, उड़ो, लड़ो एंड भागो, ठीक। तो ये हो जाएगा, ये मतलब थ्री एफ फैक्टर है, यानी कि थ्री एफ हार्मोन कौन सा होता है? एड्रेन एड्रेनालिन हो जाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ए नंबर हो जाएगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे यहाँ पे तो देखेंगे नया क्वेश्चन हमारा जो है question number forty four. Question number forty four क्या दे रखा है? In which stage the colchicine inhibit mitosis. तो अगर हम बात करेंगे इस क्वेश्चन की तो ये क्वेश्चन एक बार रिपीटेड है, इसको हम पहले भी उस किसी पेपर में हम सॉल्व करवा चुके हैं। तो ये क्वेश्चन रिपीटेड हो गया, देखिए यहाँ पे। तो कॉल्चिसिन क्या होता है? ड्रग्स होती है जो कि इनहिबिट कर देता है कि कौन सी प्रोसेस, माइटोसिस की। तो ये किस फेज में भी इनहिबिट करते हैं तो ये आपको बनाना बताना है। तो सेल डिवीजन की मेटाफेज स्टेज जो होती है वहाँ पे ये अपना इनहिबिशन का काम करता है, ठीक है। ये पॉइजनस सब्सटेंस होता है जो कि प्लांट से सिक्रीट होता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका क्या, इसका सही आंसर हो जाएगा इनहिबिट करने वाला हार्मोन कौन सा हो जाएगा? कॉल्चिसिन। किस अवस्था में करेगा? मेटाफेज अवस्था में करेगा या फिर मेटाफेज स्टेज में करेगा, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो देखेंगे नया क्वेश्चन हमारा जो दे रखा है यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर दे रखा which secrete calcitonin, which secrete calcitonin. Calcitonin जो हार्मोन्स है ये किसके द्वारा सिक्रेट होता है, तो इसको देखेंगे कैल्सीटोनिन किसके द्वारा सिक्रेट होता है हमारा, क्या दे रखा है, C cells of parathyroid gland ये होता है, या फिर आगे देखेंगे इसमें क्या दे रखा है, C cells of thyroid gland या फिर बी सेल्स ऑफ पैंक्रियाज या फिर एड्रीनल मेडुला। तो अगर हम बात करेंगे इस क्वेश्चन की तो ये हमारा जो है किससे सिक्रेट होता है, तो सी सेल्स ऑफ थायराइड, थायराइड ग्लैंड की सी सेल्स जो होती है वहाँ से ये निकलता है हमारा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी हो जाएगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो देखेंगे यहाँ पे नया क्वेश्चन हमारा ये आपको दिखाई दे रहा है। क्या दिखाई दे रहा है देखेंगे यहाँ पे क्या दिखाई, histone protein are rich in. तो आपको बताना हिस्टोन प्रोटीन जो है हमारी किस चीज़ में रिच होती है, तो आपको बताना है आर्जिनिन एंड ल्यूसिन में होता है, ग्लाइसिन एंड एस्पार्टिक एसिड होता है, फिर या फिर तीसरा दे रखा है glutamic acid and aspartic acid, या फिर मेथियोनिन एंड ग्लूटामिक एसिड। तो अगर हम बात करेंगे हिस्टोन प्रोटीन रिच इन, तो हिस्टोन प्रोटीन किसमें अधिक मात्रा में पाया जाता है, तो हिस्टोन प्रोटीन रिच इन यानी कि हिस्टोन प्रोटीन में अधिकता होती है किस चीज़ की, यानी कि हिस्टोन प्रोटीन के जो कंपोनेंट है इसमें कौन कौन सी चीज़ें अधिकता में पाई जाएंगी, तो बात करेंगे आर्जिनिन एंड ल्यूसिन, यानी कि आर्जिनिन एंड ल्यूसिन अधिक मात्रा में पाया जाता है हिस्टोन प्रोटीन में। तो हिस्टोन प्रोटीन हम थोड़ा कहो तो बता देते, बट यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हिस्टोन प्रोटीन के बारे में क्या हो जाएगा, हिस्टोन प्रोटीन जो हमारी होती है एच टू ए हो जाएगी, और जो दूसरी होती है एच टू बी होती है, और तीसरी भी एच थ्री भी होती है, और एक और होती है एच फोर। तो ये हमारी है हिस्टोन प्रोटीन। आप लोगों ने देखा होगा सोलेनॉइड मॉडल में, ऑक्टासोम मॉडल आपने देखा होगा, वहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी हिस्टोन प्रोटीन। और हिस्टोन प्रोटीन में क्या अधिकता होती है, आर्जिनिन होता है एंड क्या होता है, ल्यूसिन होता है। तो इसको याद रखेंगे इस क्वेश्चन को। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए हो जाएगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिखाई दे रखा है, यहाँ पे देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन। तो दे रखा है डेस्मोसोम्स इज एसोसिएटेड विथ। अगर डेस्मोसोम की अगर हम बात करेंगे तो डेस्मोसोम कहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, तो डेस्मोसोम्स जो है कहाँ पे देखने को मिलेगा, संबंधित होता है किस चीज़ से, एनिमल सेल एडिशन से। तो ये किसके लिए होता है, एनिमल सेल एडिशन के लिए होता है। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा हमारा क्या, बी नंबर हो जाएगा डेस्मोसोम्स का। एनिमल सेल एडिशन के लिए ये रिस्पॉन्सिबल हो जाएगा डेस्मोसोम्स इज एसोसिएटेड विथ किस, ठीक है, एनिमल सेल एडिशन, ठीक। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा बी नंबर। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे यहाँ पे, ये रहा आपका next question, DNA segment which participate in crossing over. DNA का जो सेगमेंट है तो जो क्रॉसिंग ओवर में पार्टिसिपेट करता है उसका क्या नाम है, तो आपको ये बताना है। तो डीएनए सीक्वेंस जो हमारा होता है जो पार्टिसिपेट करता है किसमें, क्रॉसिंग ओवर में, तो वो होता है कैसा, रिकॉन, रिकॉन टाइप का होता है ये, उसे क्या कहते हैं, रिकॉन टाइप का हो जाएगा वहाँ पे, ठीक है, रिकॉन हो जाएगा।
तो यहाँ पे क्या होता है, रिकॉन हो जाएगा इसका सही आंसर। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख, ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 49 और 49 की अगर हम बात करेंगे तो अच्छा क्वेश्चन है, दे रखा है यहाँ पे। देखेंगे, a couple has four girls, what is the probability of fifth child to be son. Possibility होना चाहिए, प्रोबेबिलिटी लिख रखा है यहाँ पे, पॉसिबिलिटी होना चाहिए यहाँ पे, ठीक। तो दे रखा है एक दंपति के चार लड़कियाँ हैं, पांचवें बच्चे के लड़का होने की कितनी प्रतिशत संभावना है। तो यहाँ पे ये कोई फिक्स नहीं है, तो यहाँ तो चांसेस तो फिफ्टी फिफ्टी होते हैं हमेशा, ठीक है। अगर क्रॉसिंग ओवर में एक्स क्रोमो एक्स क्रोमोसोम के साथ वाई अगर जाता है तो, और अगर ये कहते हैं और एक्स के साथ एक्स चला जाता है तो चांसेस क्या हो जाएंगे आपके fifty fifty, fifty fifty percent हो जाएंगे। तो आइए इसको क्रॉस करके देख भी लेते हैं, थोड़ा सा देखते हैं। यहाँ पे मान लेते हैं हम यहाँ पे ये क्या है, ये है फीमेल और ये क्या है मेल के एक्स क्रोमोसोम। तो इनकी क्रॉसिंग ओवर जब हम करते हैं तो क्या होता है, यहाँ पे देख लेंगे। तो यहाँ पे जब क्रॉसिंग ओवर करते हैं तो कहाँ इसका जो एक एक्स ये हो जाएगा और इसका जो वाला जो एक एक्स ये हो जाएगा, इसका एक एक्स ए एक एक्स ए। तो अगर हमें क्रॉसिंग ओवर होगी तो इसका एक एक्स ये यहाँ पे आएगा और इसका एक एक्स ये यहाँ पे आएगा, ठीक। ये हो जाएगा, एक कंडीशन तो ये बन जाएगी, ये इसके साथ हो जाएगा क्रॉसिंग ओवर। फिर दूसरा क्या हो जाएगा, ये दूसरा इसकी क्रॉसिंग ओवर, इसका एक्स हो जाएगा और इसका जो, सॉरी दोस्तों यहाँ पे वाई था, यहाँ पे वाई था, यहाँ पे वाई हो जाएगा। तो एक कंडीशन ये बनती, इसके साथ क्रॉसिंग अगर हमने करा लिया तो क्या हुआ, एक में क्या बना एक्स बना और दूसरे के साथ एक्स वाई बना, ठीक। तो ये क्रॉसिंग इसकी कंप्लीट हो गई। अगर सेम कंडीशन इसके साथ भी होगी, एक्स ये हो जाएगा और इसके साथ जब ये जाएगा तो ये एक्स हो जाएगा, तो एक कंडीशन ये बनी और ये उसके बाद जब इसका क्रॉस जो होगा इसके साथ होगा तो एक एक्स ये हो जाएगा, फिर इसका क्रॉस इसी के साथ होगा तो वाई हो जाएगा। यानी कि दो बार आपका क्या बनेगा, एक्स एक्स बनेगा और दो बार क्या बनेगा, एक्स वाई एक्स वाई। तो यानी कि जो अगर टोटल कितने अगर क्रॉसिंग करेंगे तो फोर आपके जो इस पेयर ये बन रहे हैं तो फोर पेयर में दो कैसे बन रहे हैं, मेल के लिए रिस्पॉन्सिबल है एक्स वाई वाले हो जाएंगे और दो कैसे हो जाएंगे फीमेल के लिए, यानी कि वाई। तो चांसेस क्या होंगे यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा फिफ्टी परसेंट, इसका सही आंसर हो जाएगा, चाहे लड़का वो किस भी, किसी भी नंबर का क्यों ना हो, ठीक है। तो ये हो जाएगा। तो कि नंबर से कोई मतलब नहीं होता है कि पाँचवें नंबर का छठे नंबर का, इससे कोई मतलब फ़र्क नहीं पड़ता है क्रॉसिंग ओवर पे, ठीक है। तो ये चांसेस क्या होंगे, फिफ्टी फिफ्टी होंगे लड़का होने के और लड़की होने के भी, ठीक है। ये आंसर इसका हो जाएगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखेंगे यहाँ पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दे रखा है, तो यहाँ पे दे रखा है, इस क्वेश्चन को थोड़ा समझना भी पड़ेगा यहाँ पे थोड़ा सा। तो दे रखा है the double standard DNA has eighteen percent cytosine, the percentage of other bases will be. तो ये क्वेश्चन को आपको बताना है कि ये कैसा है क्वेश्चन, थोड़ा इसको समझना है, समझने के साथ साथ में इसको हम सॉल्व करेंगे।
तो इसको थोड़ा समझते हैं दोस्तों, समझना क्या है इसमें देखेंगे। तो जो दे रखा है यहाँ पे क्या दे रखा है, यहाँ पे जो है एट्टीन परसेंट जो है हमारा दे रखा है साइटोसिन। तो थोड़ा इसको यहाँ पे जान लेते हैं, यहाँ पे क्या होता है कि अगर हम बात करेंगे यहाँ पे थोड़ा समझ समझेंगे यहाँ पे क्या दे रखा है, यहाँ पे यहाँ पे अगर थोड़ा हम बात करना चाहेंगे adenine plus guanine, adenine plus guanine जो होता है कितना होता है, फिफ्टी परसेंट होता है। दोनों का कॉम्बिनेशन कितना होता है, फिफ्टी परसेंट होता है। और दूसरा क्या होता है, थायमीन प्लस साइटोसिन, ये भी कितना होता है, फिफ्टी परसेंट होता है। तो अगर हम बात करेंगे यहाँ पे तो क्या दे रखा है यहाँ पे, साइटोसिन दे रखा है। तो अगर हम कहें थायमीन प्लस साइटोसिन फिफ्टी परसेंट, तो थायमीन जो हमारा है और साइटोसिन दोनों का कॉम्बिनेशन फिफ्टी परसेंट होता है। अगर हम कहें इसमें से अगर फिफ्टी परसेंट में से क्या निकाल दें, साइटोसिन निकाल देंगे तो थायमीन का हमारा आ जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे देख लेंगे फिफ्टी परसेंट ये हमारा है, फिफ्टी परसेंट माइनस कर देंगे कितना, एट्टीन परसेंट, क्योंकि दोनों का कॉम्बिनेशन कितना होता है, फिफ्टी होता है। तो अगर हम उसमें से माइनस कर देंगे तो अगर हम साइटोसिन की वैल्यू माइनस कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा कितना, थर्टी टू। थर्टी टू क्या हो जाएगा, थर्टी टू हमारा हो जाएगा थायमीन, ठीक। तो यहाँ पे थायमीन देखिए कहीं पे थर्टी टू दे रखा होगा तो ये चांसेस होंगे कि यही होना चाहिए, ठीक है। तो ये तो हो गए थर्टी टू, थर्टी टू देखेंगे थायमीन यहाँ पे तीन जगह पे दे रखा। तो अब क्या करेंगे, अब हम बात करेंगे किसकी, तो अगर हम करेंगे ग्वानिन की, तो अगर हम कहें ग्वानिन और जो है एक चीज़ और यहाँ पे देखना है, यहाँ पे दे रखा है थायमीन दे रखा है। उसके बाद अगर हम कहें साथ में यहाँ पे एक चीज़ और आपको जानना है, तो जो हमारा ये थायमीन होता है, थायमीन की वैल्यू और एडेनिन की वैल्यू ये दोनों कैसी होती है, बराबर होती है। और एक चीज़ और यहाँ साथ में और जानना होगा कि ग्वानिन की वैल्यू और साइटोसिन की वैल्यू ये दोनों बराबर होती है। तो हमारे पास यहाँ पे क्या निकला है, यहाँ पे निकला हमारा क्या, थायमीन, यानी कि थायमीन की वैल्यू अगर हमारी कितनी निकली है यहाँ पे, थर्टी टू, तो थर्टी टू हो गई। तो एडेनिन की वैल्यू भी कितनी हो जाएगी यहाँ पे, वो भी हो जाएगी आपकी थर्टी टू हो जाएगी, एडेनिन की भी वैल्यू थर्टी टू हो जाएगी। तो अगर एडेनिन की वैल्यू थर्टी टू हो गई तो यही थर्टी टू की वैल्यू यहाँ पे हम कितना रख देंगे, एडेनिन की वैल्यू थर्टी टू रख देंगे। और अगर यहाँ से टोटल फिफ्टी दे रखा है एडेनिन प्लस साइटोसिन, तो यहाँ से साइटोसिन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थर्टी टू ये है, तो साइटोसिन कितना माइनस कर देंगे यहाँ पे, तो कितना हो जाएगा, तो वो, वो ये आपका हो जाएगा कितना, अगर हम कहें फिफ्टी माइनस थर्टी टू तो कितना हो गया, एट्टीन हो जाए। तो ग्वानिन की वैल्यू यहाँ पे कितनी आ जाएगी, एट्टीन आ जाएगी। तो ग्वानिन के पास एट्टीन हो जाएगा और ये हमारा थायमीन के साथ थर्टी टू हो जाएगा, ठीक। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा आंसर इसका सही हो जाएगा।
एडेनिन के पास भी थर्टी टू हो जाएगा। तो इसका सही आंसर जो हमारा निकल के आ रहा है, क्या निकल के आ रहा है, इसका सही आंसर जो हमारा निकल के आ रहा है, देखिए ये देखिए दे रखा है। थायमीन यहाँ पे कितना दे रखा है, ये देखिए थायमीन थर्टी टू दे रखा है। और अगर ग्वानिन की बात करेंगे तो ग्वानिन हमने अभी अभी निकाला है कितना, ये देखिए निकाला है हमने कितना, एट्टीन है, ये हो जाएगा। और एडेनिन, एडेनिन को हमने क्या बताया, थायमीन के बराबर होता है, तो ये कितना, एडेनिन कितना थर्टी टू। इसका सही आंसर क्या निकल के आया दोस्तों, ये। तो दो यहाँ पे एक बार कंडीशन इसको फिर से देख लेंगे, सारी कंडीशन कैसे क्या होती हैं। तो सारी कंडीशन के जानने के लिए क्या होगा, एक बार देखेंगे इसको। तो यहाँ पे दे रखा है, आपको ध्यान रखना है क्या क्या चीज़ें बराबर होती हैं तो आप और क्या क्या होता है। तो एडेनिन की वैल्यू जो बराबर हमारी होती है किसके, थायमीन के बराबर होती है, ये कंडीशन ये याद रखनी है आपको। और ग्वानिन की वैल्यू जो हम हमेशा बराबर होती है साइटोसिन के साथ होती है, ये कंडीशन होती है। अब एक चीज़ और साथ में याद रखना है, एडेनिन प्लस ग्वानिन कि जो दोनों का परसेंटेज होगा कितना होगा, फिफ्टी परसेंट होता है, ठीक। और दूसरा क्या होता है, थायमीन प्लस साइटोसिन, इन दोनों का क्या भी कितना होता है, फिफ्टी परसेंट होता है। तो ये चार कंडीशन को याद रखेंगे और इसमें से कोई भी कुछ भी दे रखा होगा वो आप निकालेंगे आसानी से। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर, ठीक है दोस्तों, ये हो गया। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो देखेंगे नया क्वेश्चन हमारा यहाँ पे स्क्रीन पे जो दिखाई दे रहा है, क्या दे रहा है देखेंगे, which of the following has no DNA, निम्नलिखित में से किसमें डीएनए नहीं होता है। तो आपको बताना है जो है डीएनए किसमें नहीं पाया जाता, तो ये आपको बताना है। तो देखेंगे डीएनए किसमें नहीं पाया जाता है, अनन्यूक्लिएटेड एग ये हो जाएगा, अनन्यूक्लिएटेड एग हो जाएगा, या फिर मैच्योर मैमेलियन आरबीसीज हो जाएगा, या बोथ हो जाएगा ए एंड बी, या फिर स्पर्म हो जाएगा। तो अगर हम बात करेंगे तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों, इसका सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा, बी नंबर। बी नंबर यानी कि mature mammalian RBC. Mature mammalian RBC में क्या नहीं होता है, डीएनए नहीं होता। डीएनए यानी कि न्यूक्लियस नहीं होगा और न्यूक्लियस के अंदर ही डीएनए पाया जाता है मोस्टली, और तो वो डीएनए भी, क्योंकि इमैच्योर की कंडीशन में आरबीसी में न्यूक्लियस पाया जाता है और मैच्योरेशन होने पे वो आरबीसी में न्यूक्लियस डिजनरेट हो जाता है और नहीं पाया जाता, यानी कि आरबीसी के आरबीसीज में डीएनए नहीं पाया जाएगा। इसका सही आंसर ये हो जाएगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे नया क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दे रखा है, क्या दे रखा है यहाँ पे देखेंगे, a couple having blood group A B and O adopted a son, later on they gave birth to twins, the blood group of adopted son is. तो बता कि एक दाम एक दाम्पत्य जिनका रक्त समूह ए बी तथा ओ है, ने एक लड़के को गोद लिया, बाद में उनके जुड़वा बच्चों का जन्म हुआ। गोद लिए गए बच्चे का रक्त समूह क्या होगा? तो तो गोद लिए बच्चे का मतलब यह होगा कि उनका खुद का ये बच्चा नहीं होगा, तो इनका जो ब्लड ग्रुप होगा, तो इनके जो जिन्होंने गोद लिया जिन दाम्पत्य ने, तो उनका उनसे ब्लड से कोई रिलेशन नहीं होगा, तो वहाँ पे ब्लड ग्रुप जान पाना इम्पॉसिबल है, क्योंकि वो उनके बच्चे नहीं, तो उनके अडॉप्टेड बच्चा है, तो वहाँ पे उनका जो ब्लड ग्रुप ऐसे इतनी आसानी से पता नहीं लगा सकते हैं। टेस्टिंग करेंगे तो पता चलेगा, बट उनके अगर पेरेंट्स की कंपेयर में पता करेंगे क्या हो सकता है, उनकी कंपेयर करेंगे कि पेरेंट्स से क्या होगा, तो वो उसका सही आंसर क्या होगा, नन आप दीजिए इसमें से, यानी कि आंसर नंबर डी हो जाएगा, क्योंकि बच्चे को उन्होंने क्या किया है, अडॉप्टेड, अडॉप्ट किया है, तो वो उनका बच्चा नहीं है, ये किसी दूसरे का बच्चा होगा, ठीक है। तो ये हो गया इसका सही आंसर। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे नया क्वेश्चन हमारा दे रखा है, स्टेटमेंट ए, स्टेटमेंट ए दे रखा है, क्या दे रखा है, cumin and coriander are spice yielding plant. Cumin और स्पेंडर, जीरा तथा धनिया मसाला देने वाले पादप, ये एकदम बात सही है, ठीक है, ध्यान से रख, इसको ध्यान रखेंगे। In both fruit are use, in both fruits are use, दोनों में फल का उपयोग होता है, ये भी बात सही है। तो देखेंगे इसमें क्या होगा, both the statement are wrong, क्या दोनों स्टेटमेंट गलत हैं? नहीं, दोनों सही हैं, ठीक है। Statement A is correct and statement B is wrong, क्या पहला सही है ए और बी गलत है? बिल्कुल बात गलत हो गई है। अगर थर्ड की बात करेंगे हम, statement A is wrong and statement B is correct, ये भी बात इनकी हो गई गलत। आइए जैसे लास्ट वाला देखते हैं, इसमें क्या दे रखा है, both the statement are correct, तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा क्या, ये हो जाएगा डी। इस तरीके से भी क्वेश्चन आ सकते हैं दोस्तों, तो ध्यान रखेंगे, ऐसे भी स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन भी आ सकते हैं। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है, ये देखिए ये पूरा दे रखा है, तो यहाँ पे ये थोड़ा बड़ा सा क्वेश्चन है, तो इसको थोड़ा हम छोटा करने के, ये, ये क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ये देखेंगे यहाँ पे दे रखा है, तो इसको देखेंगे तो इसको क्या करना है, मैच कराना, मैच कराना तो इसमें बताना है वन, यहाँ पे क्या दे रखा है, यहाँ पे प्लेसेंटा दे रखा है और यहाँ पे बैरियर्स दे रखा है और एग्जाम्पल दे रखा है, यानी कि प्लेसेंटा, बैरियर्स एंड एग्जाम्पल। तो आपको इसमें बताना है कौन सा करेक्ट है, बाकी सब गलत है यहाँ पे। तो आपको क्या है, पहला दे रखा है एपिथेलियोकोरियल, सिक्स बैरियर होते हैं, नहीं।
तो ये पूरा सेटअप बताना, चूहा खरगोश में पाया जाता है, ये बात गलत है, ये नहीं होगी। तो दूसरा क्या रखा है, होम्यो एंडोथीलियल। होम्यो एंडोथीलियल जो होता है प्लेसेंटा, इसमें थ्री टाइप के बैरियर्स पाए जाते हैं, ये सिंपल सी बात है, सही है आपको। और ये कहाँ कहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ये आपको डॉग में देखने को मिल जाएगा, और कहाँ देखने को मिल जाएगा, ये आपको देखने को मिल जाएगा कहाँ पे, कैट में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इन सारे जो मैमल्स हैं हमारे, इसमें आपको ये जो है देखने को मिल जाएगा। और कहाँ भी देखने को मिल जाता है, ये खरगोश में भी देखने को मिल जाता है, कुत्ते में भी देखने को मिल जाता है, यानी कि डॉग तो बोल दिया हमने, और बैल में भी देखने को, ऊँट में भी देखने को मिल जाता है। इन सारे जो मैमल्स, ये सारे जो मैमल्स हैं, इन सभी मैमल्स में ये देखने को मिल जाता है। ये थ्री बैरियर्स होते हैं, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात, हमारा क्या दे रखा है, क्वेश्चन नंबर 55 दे रखा है। तो दे रखा है the disease caused by the use of chemical fertiliser. Chemical fertiliser के द्वारा कौन सी डिसीज काज हो जाती है, तो ये क्वेश्चन रिपीटेड दोस्तों क्वेश्चन है। तो क्या हो जाएगा, मेथेनोग्लोबिन ग्लोबिनीमिया। तो क्या हो जाएगा, मेथेनोग्लोबो ग्लोबिनीमिया हो जाएगा। इसका जो सही आंसर होगा मेथेनोग्लोबिनीमिया हो जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो देखेंगे नया क्वेश्चन हमारा क्या दे रखा है यहाँ पे, question number 56, the the cause of chlorosis in plant. Plant में क्लोरोसिस किसकी वजह से होती है, कौन सा जो है आपका मिनरल्स की कमी हो जाती है, आयन्स एंड मिनरल्स की कमी हो जाती है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक तो जो बात करेंगे कहें पौधे में हरित रोग का कारण, हरित रोग का कारण क्या हो जाएगा, तो हरित रोग का, के कारण की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, डिफिशियंसी ऑफ मैग्नीशियम यानी कि एम जी, ठीक, ये होता है। तो ये क्या हो जाता है, क्लोरोसिस हो जाती है प्लांट्स में। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जो हमारा क्वेश्चन नंबर 57 है, क्वेश्चन नंबर 57 की अगर हम बात करेंगे तो क्वेश्चन नंबर 57 दे रखा है the primary receptor of C O two in C three plant. C three plant में सबसे पहले जो है सी ओ टू को रिसीव कर कौन करता है, तो ये बात करेंगे आर यू बी पी सबसे पहले रिसीव करता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो इसको याद रखेंगे, R U B P, R U B P हो जाएगा, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे दे रखा है question number fifty eight. Question number fifty eight की बात करेंगे the R Q of oxalic acid in, तो आर आप याद रखेंगे R Q of oxalic acid कितना होता है, 4 होता है, यानी कि सबसे ज़्यादा होता है ये, याद रखेंगे यहाँ पे 4 होता है, तो याद रखेंगे इसको, कई बार पूछा गया क्वेश्चन दोस्तों ये।
आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो ए बी ए, ठीक, के लिए सत्य कथन है, तो ये बताना है यह एक प्राकृतिक वृद्धि निरोधक हार्मोन है या पौधों का एक गैसीय हार्मोन है, यह बात करेंगे। तो यहाँ पे जो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा देख लेंगे, इसका सही आंसर क्या है। तो ये हमारा जो इसका हो फिफ्टी नाइन नंबर पे जो दे रखा है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन का क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, केवल ए, यानी कि यह एक प्रा, प्राकृतिक वृद्धि रोधक हार्मोन है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर ए हो जाएगा। कैसा है ये, केवल और केवल कैसा है ये आपका एक प्राकृतिक वृद्धि निरोधक हार्मोन है, ठीक है, वृद्धि निरोधक हो जाएगा। तो सॉरी दोस्तों, निरोधक हमने बोला था, निरोधक हो जाएगा ये, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये हो जाएगा। आइए चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दे रखा है, यहाँ पे देखेंगे question number sixty. Question number sixty की अगर बात करेंगे तो दे रखा है animals leading aquatic life show adaptation बताया गया है। तो एनिमल्स जो एक्वाटिक लाइफ के लिए अडाप्टेड होते हैं उन्हें हम कैसे अनुकूलित दर्शाते हैं, तो उन्हें क्या कहते हैं, तो देख लेंगे। यहाँ पे दे रखा है नेटाटोरियल, ठीक, इसमें क्या कहते हैं, नेटाटोरियल कहते हैं, यानी कि तरण, तरणशील, यानी कि तालाब में रहने वाले कह सकते हो, तरणशील होते हैं वो, यानी कि जीवन भोग रहे प्राणी अनुकूल दर्शाते हैं। कैसा, नेटाटोरियल मतलब जलीय जीव हो। तो ये इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और जो दोस्त हमारे इस चैनल पे नए हैं उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि अब तो डेट भी घोषित हो चुकी है दोस्तों। तो अब यहाँ को यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको प्रीवियस ईयर के आए हुए हम सॉल्व करवाते रहते हैं, और जो दोस्त नए हैं उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि क्या हो उनका फ़ायदा हो और क्वेश्चन का पता चले कैसे क्वेश्चन आते हैं। और जो दोस्त पुराने हैं वो वीडियो को वॉच भी करते हैं, नए दोस्त भी वीडियो को वॉच करते रहें और सब्सक्राइब कर लें जो दोस्त हमारे नए हैं। थैंक यू दोस्तों।